मेरट में गैस रिफलिंग के आवयद गोदाम में कई सिलेंडर फटने से आग लग गई बताया जाता है कि गैस सिलेंडर में आग लगने से ये हाथसा हुआ इसके बाद कई सिलेंडर फटे जिस पे दो लोगों के घायल होतने की सूचना भी है जुलास्पदाल के सामने बंसर कन्फेक्शनरी के उपर मंजिल पर गैस सेलेंडर में रिफलिंग का वैद कारोबार होता है रिहाईशी इलाके में यह वैद गोदाम मुझूद है इसकी पहले कई बार शिकायद भी की जा चुके है लेकिन कोई कारवाही नहीं की गई असपास के लोगों ने घर से भाग कर जान बचाई फायर बिगट की कई गाडिया मोके पर पहुँच कर आग पर काबू में जुटी हुई है स्रेंडर कोई पचास के असपाद दिख रहे हैं लेकिन अभी पूरा हंड़र पर्षेंट कौन नहीं कितना है यह जंग करें नहीं है सब्सक्राइब करें इस तरीके से ऐसे इतने सारे स्टोक को रहा सकता है यह तो बहुत ही खतरना बात है यदि खुश होकर एक सिर्णा ब्लास्ट रहा जाता तो बहुत कुश होता था हम दो तीन गाड़ी आ गई है इस तो फिलाज एक की सुचना मिल लिए अब देखा नहीं है पूरी जान पर नहीं पाएं आस पास के लोगों की जानते बिगतरा बनाया थे तो क्या कारवाई की जाईगी आपकी तरफ से नहीं है अब ये तो पुलिस वाले से कारवाई करें हमें आपक राव देखा थे एड़ी जान पर नहीं है जा मैं सब्रेखा उनदर हा झाले स ए forskना मैं की जाएं से ल Flower